तो हेलो भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे इंडियन सीसी वेन्ना और ग्रेस क्रिकेट एकेडमी के बीच में होने वाले आज के ऑस्ट्रिया टी टेन मैच के बारे में। तो दोस्तों ये मैच नंबर बारहवां रहेगा ऑस्ट्रिया टी टेन का। इस वीडियो में पूरी जानकारी देने को कोशिश करूंगा आप लोग को, बस आप लोग वीडियो को लास्ट तक देख लेना। सभी प्लेयर्स के बारे में डिस्कस करेंगे दोस्तों, ठीक है। सारे प्लेयर्स के स्टेट्स मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। और ग्रैंड लीग में अच्छा करना चाहते हो तो वीडियो को बिना स्किप करे हुए पूरा देखना, ठीक है। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। और दोस्तों अगर आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन करना चाहते हो तो टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आप डायरेक्टली टेलीग्राम पे आ सकते हो। वहाँ पे मैं आपको फाइनल अपडेट और मेरी फाइनल टीम वहाँ पे प्रोवाइड करूँगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं फटाफट से मैच के बारे में। तो दोस्तों ऑस्ट्रिया टी टेन का मैच नंबर बारहवां खेला जाएगा ICCV और GCA के बीच में, ठीक है। मैच स्टार्ट होगा दोस्तों तीन बजे और वेदर की बात करें तो रेन के यहाँ पे चांस नहीं है। वेन्यू रहेगा दोस्तों C one cricket ground lower Austria का। और पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक बैलेंस सरफेस आपको ओवरऑल देखने को मिल जाएगा। बात करें दोस्तों वेन्यू रिकॉर्ड की तो यहाँ पे दस मैच टोटल खेले गए हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट ने तीन मैच जीता है, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने सात मैच यहाँ पे विन किया है। एवरेज स्कोर आपको अस्सी से एक सौ दस के बीच में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं ICCV के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो यहाँ से ओपन करने चाहिए दोस्तों मेहर चीमा और कुणाल जोशी, ठीक है। मेहर चीमा एक बेहतरीन बैट्समैन है और बैटिंग से काफ़ी अच्छा ये बैटिंग कर लेता है। टी टेन के दोस्तों उनतालीस मैच में छः सौ चौहत्तर रन इसके नाम है, पच्चीस का एवरेज है, बिल्कुल आपकी टीम में होना चाहिए। इवन कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इसको प्रोवाइड कर सकते हो, ठीक है। कुणाल जोशी है टी टेन के चौंतीस मैच में दोस्तों चार सौ सत्तर रन, चौबीस विकेट इसके नाम है, सैंतालीस ओवर डाल के खेलता है तो दो ओवर की बिल्कुल ये बॉलिंग कराएगा। और दोस्तों इसके बारे में बता दूं कि एक इंटरनेशनल प्लेयर है, इंटरनेशनल मैच का सात मैच इसने खेला है, ठीक है। और उसमें दोस्तों बासठ रन बीस का एवरेज है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए। टी टेन में अक्सर बॉलिंग कराता है तो आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन का भी प्रबल दावेदार रहेगा ये। अभिषेक गोपाल कृष्णन है टी टेन के दोस्तों तीस मैच में तीन सौ चौरानवे रन, तीस का एवरेज, ग्यारह विकेट, सत्ताईस ओवर डाल के। पार्ट टाइम बॉलिंग के साथ साथ ये आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करता हुआ दिखेगा। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आपकी टीम में होना चाहिए। दाऊद जादरान है दोस्तों टी टेन के उनतीस मैच में दो सौ उनसठ रन और दो सौ सत्रह का एवरेज है, इकतीस विकेट इसके नाम है, इक्यावन ओवर डाल के। ये भी दो ओवर की बॉलिंग पूरा पूरा कराएगा। इंपॉर्टेंट पिक है, बिल्कुल आपकी टीम में ये दोनों प्लेयर्स होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से रंजीत सिंह है। रंजीत सिंह का देख सकते हो दोस्तों टी टेन के सत्ताईस मैच में तीन सौ सत्तावन रन, सत्रह का एवरेज है, तीन विकेट इसके नाम है। हालांकि दोस्तों बैटिंग से ही अच्छा खासा इसका कंट्रीब्यूशन रहता है, बाकी नीचे अगर बैटिंग करने आए तो आप इसको ड्रॉप भी कर सकते हो, वरना पिक करने के लिए काफ़ी अच्छा पिक है अगर ऊपर बैटिंग करने आए तो।
अहमद गनी है दोस्तों टी टेन के बीस मैच में चौदह विकेट इसके नाम है, बत्तीस ओवर डाल के आपकी टीम में बिल्कुल होना चाहिए। दो ओवर की बॉलिंग ये करा सकता है, बाकी एक से दो ओवर की बॉलिंग तो फिक्स है इसका, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अमन छाबड़ा है, टी टेन के चौदह मैच में दोस्तों एक सौ अड़तीस रन, पंद्रह का एवरेज है, ठीक ठाक सा एवरेज है, खेलता है तो ध्यान रखिएगा, ले सकते हो टीम में इसको। मनीष सिंह है दोस्तों टी टेन के चौदह मैच में नौ विकेट इसके नाम है, अट्ठारह ओवर डाल के दो ओवर की बॉलिंग कराएगा, बिल्कुल आपकी टीम में होना चाहिए, बिल्कुल ले सकते हो। वासिफ सलूजा है टी टेन के तेरह मैच में दोस्तों बारह विकेट इसके नाम है, बेहतरीन बॉलिंग कराया है ये, बिल्कुल आपकी टीम में होना चाहिए, अगर लेना चाहो तो बिल्कुल आप अपनी टीम में ले सकते हो इसको। उसके बाद दोस्तों आएंगे गुरसेवन सिंह है, टी टेन के दोस्तों आठ मैच में नौ विकेट इसके नाम है और देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे चौदह ओवर इसने बॉलिंग किया था, तो हर मैच में मतलब लगभग मान लो कि दो ओवर की बॉलिंग ये करा रहा है, तो बिल्कुल आपकी टीम में ये होना चाहिए। गिल सिंह है दोस्तों टी टेन के आठ मैच में दस विकेट इसके नाम है, प्लेयर काफ़ी बढ़िया है, आपकी टीम में होने चाहिए ये। और देख सकते हो आठ मैच में इसके नाम दस विकेट है, आठ मैच में दस विकेट है तो काफ़ी अच्छा ये इसका रिकॉर्ड हो जाता है, ठीक है। अभी के लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करूँ यहाँ से तो मेहर चीमा को आप अपनी टीम में रख सकते हो, कुणाल जोशी को, अभिषेक गोपाल कृष्णन को रख सकते हो, दाऊद जदरान यहाँ से इंपॉर्टेंट होते हैं। नीचे से दो दोस्तों आप रख सकते हो यहाँ से वसीफ सलूजा और गिल सिंह को रख सकते हो और गुरसेवन सिंह दोनों को रख सकते हो, ठीक है। दोस्तों बेंच के प्लेयर्स के रिकॉर्ड आप देख सकते हो, कोई भी खेले तो मैं आपको टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जिनके रिकॉर्ड मुझे अभी तक नहीं मिले हैं दोस्तों, इनके रिकॉर्ड अभी तक मैं ढूंढ रहा हूँ, बाकी मिला नहीं है अभी मेरे को, ठीक है। स्टार्टिंग को और आपको गिल सिंह, वासिफ सलूजा करते दिखेंगे, अहमद गनी भी, ठीक है। डेथ में आपको अहमद गनी, कुणाल जोशी बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं GCA के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों GCA की टीम से जो मोस्ट प्रोबेबली दोस्तों यहाँ के जो प्लेयर्स हैं बहुत कम टी टेन खेले हैं, टी ट्वेंटी ज़्यादा इन्होंने खेला है, डोमेस्टिक टी ट्वेंटी, तो उन्हीं सब के रिकॉर्ड है यहाँ पे, आप अच्छे से देख सकते हो इनके रिकॉर्ड, ठीक है। यहाँ से वीडियो को मिस मत करना, ठीक है। तो दोस्तों GCA की तरफ से ओपन करेंगे शहजाद अफजल और भरत गौड़ा, ठीक है। मोस्ट प्रॉब्ली ये दोनों ओपन करने चाहिए। शहजाद अफजल देख सकते हो दोस्तों, इनका नौ मैच में दोस्तों सोलह विकेट इसके नाम है और ये दोस्तों लास्ट के कुछ डोमेस्टिक टी टी ट्वेंटी में दोस्तों ये ओपन कर रहा था, तो बिल्कुल आपकी टीम में होना चाहिए शहजाद अफजल, ठीक है। उसके बाद दोस्तों भरत गौड़ा है और टी टेन के दोस्तों सात मैच में एक सौ पच्चीस रन, बीस का एवरेज है, पाँच विकेट है, चौदह ओवर डाल के, यहाँ भी दो ओवर की बॉलिंग पूरा पूरा कराया। और डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के नौ मैच में दोस्तों दो सौ अस्सी रन है, आठ विकेट है, सत्रह ओवर डाल के, तो बिल्कुल ये आपको दो ओवर की बॉलिंग करते हुए दिखेगा, आपकी टीम में होना चाहिए। इवन सहज, शहजाद अफजल भी आपको बॉलिंग करते हुए दिखेगा, तो दोनों ओपनर मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इनकी टीम से, तो बिल्कुल आपकी टीम में दोनों होने चाहिए। उसके बाद दोस्तों आस्तिक शाह हैं और डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के दस मैच में दोस्तों एक सौ पंद्रह रन है, दस विकेट इसके नाम है, तीस ओवर डाल के, ये भी आपको दो ओवर की बॉलिंग करते हुए दिखेगा, अगर खेले तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। योगेश बेलागे हैं दोस्तों और टी टेन के पाँच मैच में छियालीस रन है, एक विकेट चार ओवर डाल के। जनरली ये बॉलिंग बहुत कम कराता है, लेकिन डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के दस मैच में दोस्तों एक सौ तिहत्तर रन अट्ठाईस का एवरेज है, काफ़ी अच्छा इसका एवरेज रहा है। तो आपकी टीम में बिल्कुल ये होना चाहिए, रख सकते हो अगर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करता है तो। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आएंगे अब्दुल जबर खेल, जिनका डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के दस मैच में दोस्तों इकसठ रन है, तेरह विकेट इसका नाम है, अट्ठाईस ओवर डाल के। ये भी आपको दो ओवर की बॉलिंग करते हुए दिखेगा, खेलेगा तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर ये रहा, मेरी टीम में बिल्कुल रहेगा, आप भी अपनी टीम में बिल्कुल इसको रखिएगा। उसके बाद दोस्तों शौकात दुरानी है, डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के दोस्तों एक मैच में एक विकेट है इसके नाम, और ये बेहतरीन बॉलिंग कराता है हर मैच में, ये काफ़ी अच्छा ये आपको दो ओवर की बॉलिंग कराते हुए दिखेगा, क्योंकि दोस्तों नया बॉलर है और इसने डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में जैसे ही आ, मतलब नया नया आया था तब से ये बॉलिंग करा रहा है। तो बिल्कुल दोस्तों ये टी टेन में भी बॉलिंग कराएगा, दो ओवर की बॉलिंग, तो बिल्कुल आप शौकात दुरानी को अपनी टीम में रख के चलना, ठीक है। उसके बाद सो कुशाल मेराने हैं, डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के दोस्तों तीन मैच में आ, दो विकेट इसके नाम है, चार ओवर डाल के, उतना अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं है, चाहो तो ड्रॉप करके चल सकते हो। अब भार्गव पांड्या है दोस्तों, डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के दस मैच में आठ विकेट इसका नाम है, ये भी आपको दो ओवर की बॉलिंग कराते हुए दिखेगा, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, पिक करके चलना। उसके बाद दोस्तों वकार अहमद ड्रॉप करके चल सकते हो, हबीब अहमदजाई ड्रॉप करके चल सकते हो, अतिफ सोहली सोहेल के रिकॉर्ड मुझे मिले नहीं है तो आप इनको ड्रॉप करके चल सकते हो। अभी के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ से शहजाद अफजल, भरत गौड़ा इंपॉर्टेंट है, आतिक शाह इंपॉर्टेंट है दोस्तों, फिर यहाँ से अब्दुल जबर खेल इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नीचे से दोस्तों आपके लिए शौकात दुर्रानी और यहाँ से भार्गव पांड्या आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। बाकी प्लेयर्स को आप ड्रॉप कर सकते हो। यहाँ से दोस्तों बेंच के प्लेयर देखो, यहाँ पे इनके रिकॉर्ड तो मुझे कहीं भी नहीं मिले, बहुत ढूंढा मैंने, आपको गलत रिकॉर्ड देना नहीं चाहता इसलिए मैं लिखा नहीं हूँ कुछ भी। तो दोस्तों आपको रिकॉर्ड मिलते ही मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा सारी चीज़ें, सारे रिकॉर्ड्स। दोस्तों यहाँ पे स्टार्टिंग और आपको भार्गव पांड्या, शौकात दुरानी, अब्दुल जबर खेल करते दिखेंगे। डेथ में आपको भार्गव पांड्या, शहजाद अफजल बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। तो दोस्तों ये तो हो गया प्लेयर के स्टेट्स के बारे में। बात कर लेते हैं एक डेमो टीम की। तो दोस्तों यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन से मेहर चीमा ही इंपॉर्टेंट बनते हैं, क्योंकि बाकी प्लेयर के उतने ज़्यादा अच्छे रिकॉर्ड नहीं है, तो मैं अभी के लिए दोस्तों मेहर चीमा को पिक कर रहा हूँ। और दोस्तों यहाँ पे आ जाता हूँ बैटिंग सेक्शन में, तो बैटिंग सेक्शन से दोस्तों मैं यहाँ से पिक करूँगा शौकात दुर्रानी को। दोस्तों ये बैटिंग सेक्शन में दिया है, लेकिन ये इसका काम होता है बॉलिंग कराना, ठीक है। तो ये बॉलिंग कराता है काफ़ी अच्छे से। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आस्तिक शाह इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, एक परसेंट सिलेक्शन है लेकिन काफ़ी अच्छा इसका रिकॉर्ड आपको बताया मैंने, ठीक है। तो बिल्कुल आपकी टीम में ये होना चाहिए। बाकी नीचे के प्लेयर उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है।
छाबड़ा को रखना चाहो तो बिल्कुल रख सकते हो, लेकिन इनकी बैटिंग देखनी पड़ेगी कि कहाँ आती है, तो दोस्तों उस हिसाब से इनको लेना पड़ेगा। और वाई बेलागे को भी अपनी टीम में लेकर के चल सकते हो दोस्तों, अच्छा पिक है एक। बाकी अभी के लिए मैं इसको वेट किया हूँ, ठीक है। इसका रिकॉर्ड भी मैंने आपको बता दिया है, तो लेना चाहो तो ले सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन से बी गावड़ा, और उसके बाद दोस्तों गिल सिंह इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, गोपाल कृष्णन और दोस्तों बी पांड्या यहाँ से इंपॉर्टेंट है, देख सकते हो। भार्गव पांड्या का सिलेक्शन रेट चार परसेंट है, लेकिन बेहतरीन ये बॉलिंग कराता है, ठीक है, डेथ में बॉलिंग कराने आता है, तो बिल्कुल मैं अपनी टीम में लूँगा। के जोशी मेरे लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और यहाँ पे देख सकते हो अब्दुल जबर खेल का भी सिलेक्शन रेट बहुत कम है, लेकिन ये प्लेयर बहुत ज़बरदस्त है, बिल्कुल आपकी टीम में होना चाहिए। मैं तो अपनी टीम में इसको पिक करके चलूँगा। अभी दोस्तों आ जाते हैं सीधा बॉलिंग सेक्शन में। तो बॉलिंग बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों अफजल को देख सकते हो, ठीक है। अफजल का सिलेक्शन रेट बहुत कम है, लेकिन ये दोस्तों ओपन कराएगा, मोस्ट प्रॉब्ली ओपन कराने चाहिए ये, ठीक है। मेरी टीम में तो बिल्कुल ये रहेगा, मैं अपनी टीम में इसको पिक करके चलूँगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से मैं दाऊद जादरान को अपनी टीम में लेकर के चलूँगा, ठीक है। और भी अच्छे अच्छे प्लेयर हैं यहाँ पे, लेकिन सबको नहीं ले सकते दोस्तों। गुरसेवन सिंह भी ले सकते हो आप, ठीक है। मडाने भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और यहाँ सलूजा भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबको नहीं ले सकते। तो डी जादरान मैं यहाँ पे पिक किया हूँ दोस्तों। ये मेरी एक डेमो टीम बन जाती है। यहाँ पे कैप्टनसी दोस्तों कुणाल जोशी को दे सकते हो, यहाँ पे एस अफजल को दे सकते हो, बी गावड़ा को दे सकते हो, यहाँ पे दोस्तों गोपाल कृष्णन को दे सकते हो। बाकी और यहाँ पे चीमा को भी देख सकते हो दोस्तों, कैप्टन वाइस कैप्टन इसको भी बना सकते हो। ग्रैंड लीग की जितने भी टीम बनाओगे प्लेयर्स रोटेट करना, ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करना। बाकी फाइनल टीम आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिल जाएगी, ठीक है। दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.